दोस्तों 483 बीसी यानी चार सौ तिरासी बीसी में भगवान बुद्ध की मृत्यु होती है और उसी के बाद चार बुद्धिस्ट काउंसिल होता है। अलग अलग पीरियड में अलग अलग राजा उसको संपन्न कराते हैं और अलग अलग मॉन्क उसमें डिप्यूट होते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे जो चारों बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ है उसी के बारे में, और वो भी एग्जाम से रिलेटेड टू द पॉइंट. ठीक है, हिस्ट्री का ये पोर्शन है आपका, बहुत ही ध्यान से देखिए, क्वेश्चंस इससे पूछे ही जाते हैं। तो सबसे पहला बुद्धिस्ट काउंसिल होता है 483 बीसी में। जगह जहां पे ये हुआ वो है राजगीर, जिनकी अध्यक्षता में हुआ जो बुद्धिस्ट मॉन्क थे वो थे महाकश्यप, और जिस राजा ने इसको करवाया यानी पैट्रन वो थे अजातशत्रु। इस समय कंपाइलेशन होता है दो पीटक का, सूत पीटक और विनय पीटक। सूत पीटक को कंपाइल करता है आनंद और विनय पीटक को उपाली। सूत पीटक में बुद्ध के जो उपदेश हैं उनको संग्रहित किया गया है और विनय पीटक में बुद्ध संघ के जो नियम हैं उनको समाहित किया गया है। ठीक है, तो पहला बुद्धिस्ट काउंसिल में हम लोग को ध्यान रखना है 483 बीसी, जगह राजगीर, मॉन्क महाकश्यप और पैट्रन किंग अजातशत्रु। सिमिलरली दूसरा जो बुद्धिस्ट काउंसिल होता है वो होता है तीन सौ तिरासी बीसी में, जगह वैशाली में, मॉन्क जो होते हैं वो सवाकामी, और जो राजा है जिसने इसकी अध्यक्ष ये आयोजित करवाया था इस बुद्धिस्ट काउंसिल को वो था कालाशोक। इस समय जो इंपॉर्टेंट चीज हम लोग को ध्यान रखना है, तीन सौ तिरासी बीसी में बुद्ध जो धर्म है वो दो भाग में बट गया, स्थाविर और महासंघिक में। इसके बाद है फिर तीसरा बुद्धिस्ट काउंसिल 250 बीसी में ये कंडक्ट होता है आपका, जगह पाटलिपुत्र, मॉन्क जो होते हैं वो है तिसा, पैट्रन किंग अशोक, और इस समय कंपाइलेशन होता है तीसरा पीटक बुद्ध धर्म का अभिधम्म पीटक, इसको कंपाइल किया जाता है। तो तीसरे बुद्धिस्ट काउंसिल को हम लोग को ध्यान रखना है क्या क्या, 250 बीसी, वेन्यू पाटलिपुत्रा, मॉन्क तिस्सा और पैट्रन किंग अशोक। और जो चौथा बुद्धिस्ट काउंसिल है वो होता है 98 एडी में, जगह कश्मीर में, मॉन्क जो है वसुमित्र और पैट्रन किंग है कनिष्क कुषाण वंश का। इस समय कंपाइल किया जाता है महाविभाषा शास्त्र, जो कि बुद्ध धर्म का ही एक ग्रंथ है, और इस समय भी दूसरे बुद्धिस्ट काउंसिल की तरह बुद्ध धर्म जो है वो दो भाग में बंटता है, पहला हीनयान और दूसरा महायान। तो इसमें हम लोग को ध्यान क्या क्या रखना है, एक तो ईयर और कहाँ पे आयोजित हुआ यानी वेन्यू, मॉन्क किसकी अध्यक्षता में हुआ और पैट्रन किंग यानी किस राजा के समय ये हुआ। तो चार चीज़ों को हम लोग को ध्यान रखना है, बिल्कुल प्रिसाइज करके ये दिया गया है टू द पॉइंट, तो इसको ध्यान से देखिए और इस तरह के और वीडियोज के लिए हमसे जुड़िए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।